तो hello guys welcome back to another video guys आज मैं ना Motorola edge 50 pro versus Vivo V30 pro का Complete Camera Test करने वाला हूँ। डे लाइट में, लो लाइट में, फोटोज में, वीडियोस में, दोनों ही फोन में से किस फोन का कैमरा बेटर काम करता है, क्योंकि यहाँ पर जो है ना दोनों ही फोन का प्राइस में थोड़ा डिफरेंस है। अब जो लोग जो है थर्टी या फोर्टी के, के अंदर में आराम से फोन बाई करने का सोच रहे हैं उनके लिए ये वीडियो काफ़ी यूजफुल होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर जो है मैं एक एडवेंचर वाले प्लेस पे यहाँ पर आ चुका हूँ। बिल्कुल अच्छा यहाँ पर काफ़ी अच्छा प्लेस है। देखते हैं कि यहाँ पर ना कलर कॉन्ट्रास्ट को, खासकर नेचर वाले प्लेस में एक्सपोजर को, और कौन सी फोन कितने तक नेचुरल पिक्चर क्लिक कर पाता है पोर्ट्रेट शॉट में, और फिर चलेंगे लो लाइट में। तो गाइज आप जानते हैं दोनों ही फोन के कैमरा स्पेक के बारे में। तो आप दोनों ही फोन में जो मेन वाला प्राइमरी सेंसर है वो आपको मिलता है फिफ्टी मेगापिक्सल का, और यहाँ पर पीछे में जो आपको रियर साइड में main, ultra wide and telephoto तीनों ही सेंसर मिलता है वी थर्टी प्रो के अंदर में फिफ्टी मेगापिक्सल का, और सेल्फी भी आपको मिलती है फिफ्टी मेगापिक्सल की। एंड मोटोरोला के अंदर में आपको मेन वाला के अलावा टेलीफोटो कैमरा मिलता है टेन मेगापिक्सल का, और अल्ट्रा वाइड मिलता है टेन मेगापिक्सल का, और सेल्फी यहाँ भी मिलती है आपको फिफ्टी मेगापिक्सल की। तो let's see, देखते हैं कि रिजल्ट जो है कितना बेटर निकल के आ पाता है। इसमें जैसे आपको मिलता है dual stereo speaker with Dolby Atmos, यहाँ पर आपको मिलता है सिंगल स्पीकर, और प्राइस भी इसका थोड़ा ज़्यादा है फोर्टी के अराउंड, लेकिन यहाँ मिलता है आपको जाइस नेचुरल कलर। तो देखते हैं कि जो जाइस वाला कलर है ना कितना यूजफुल है एज कंपेयर टू मोटोरोला। और कल मैंने अपलोड किया था यहाँ पर Realme 12 Pro Plus का, तो आप लोगों ने मुझे बहुत ज़्यादा यहाँ पर कमेंट किया था भाई कि V30 Pro के साथ लेके आओ। तो फाइनली आज मैं आप लोगों का जो है ये विश पूरा करने वाला हूँ, आप लोगों के मैं कमेंट को पूरा करने वाला हूँ। तो ठोकना एक लाइक बटन और सब्सक्राइब फटाफट से कर देना, क्योंकि मैं आ चुका हूँ अपने घर से 200 किलोमीटर दूर पे आप लोगों के लिए वीडियो शूट करने के लिए, क्योंकि आप मुझे कमेंट भी ये भी कर रहे थे भाई कि एक डिफरेंट लोकेशन दिखाओ भाई। तो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ एक एडवेंचर वाले प्लेस में, ताकि आप भी एंजॉय करो साथ साथ, और वीडियो को ठोकना एक लाइक बटन। हम शुरू करते हैं वीडियो को। गाइज अब V30 Pro के अंदर में आपको मिलता है जाइस नेचुरल कलर। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ से जाइस नेचुरल कलर का ऑप्शन मिल जाएगा, बट मोटोरोला के अंदर में आपको यहाँ पर कोई भी नेचुरल कलर देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ से मैं चेक करता हूँ सबसे पहले प्राइमरी वाला सेंसर, और देखते हैं कलर और एक्यूरेसी दोनों ही फोन में से किसकी बेटर है। ओके, तो ये मैंने क्लिक किया पहला पिक्चर, और यहाँ से वापस से क्लिक करूंगा सेकंड वाला पिक्चर, then लेके जाएंगे अल्ट्रा वाइड पे। 0.5x मिलता है आपको मोटोरोला के अंदर में, और V30 Pro के अंदर मिलता है आपको 0.6x। ओके, तो I think colour जो है ना मुझे यहाँ पर थोड़े थोड़े ना बेटर देखने को लगे हैं V30 Pro के।
गाइस दोनों ही फ़ोन की पिक्चर काफ़ी अच्छी निकल के आई है, लेकिन मोटोरोला थोड़े थोड़े यहाँ पर कलर बूस्ट करता है एंड V30 Pro थोड़े से close to natural colour click कर लेता है, लेकिन एक्सपोजर को अच्छे से बैलेंस किया है थोड़ा V30 Pro ने। बाकी पिक्चर दोनों ही फ़ोन की अच्छी निकल के आई है। अगेन यहाँ पे देखो मोटोरोला के अंदर में यहाँ पर पिक्चर थोड़े से क्लोज टू नेचुरल है। V30 Pro Zeiss natural mode on करने के बाद भी कलर थोड़े से बूस्ट करता है, थोड़ी सी वार्म पिक्चर क्लिक कर लेता है। तो एक्चुअल जो जाइस का फील है आपको V30 Pro में देखने को नहीं मिलता है। प्राइमरी शॉट मैंने क्लिक किया दोनों फ़ोन के मेन कैमरा से वन एक्स पे कलर जो है मोटोरोला के थोड़ी बेटर कैप्चर कर लेता है, एक्चुअल जो फ्लावर की कलर है, एंड बैकग्राउंड में जो कलर है आपको दोनों फ़ोन ने थोड़ा थोड़ा बूस्ट की है, लेकिन यहाँ पर डेप्थ फील्ड दोनों फ़ोन में अच्छी निकल के आई, डिटेल्स थोड़ी बेटर कैप्चर कर लेता है दोनों फ़ोन। अब टेलीफोटो कैमरा से मैंने क्लिक किया दोनों ही फ़ोन से, अगेन मोटोरोला के जो एक्चुअल कलर्स निकल के आए फ्लावर्स के, और दोनों ही फ़ोन ने तो डेप्थ फील्ड अच्छे कैप्चर किया और डिटेल्स भी दोनों फ़ोन की अच्छी निकल के आई है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा थोड़ा कलर जो है मुझे थोड़ा बेटर लगा है Motorola edge 50 pro का।
गाइज आप दोनों ही फ़ोन का करते हैं Zoom test और देखते हैं कि मैक्सिमम जूम पे दोनों ही फ़ोन की पिक्चर क्वालिटी कितनी बेटर निकल के आती है, टेन एक्स पे, ट्वेंटी एक्स पे, थर्टी एक्स पे। एंड then देखते हैं यहाँ सबसे पहले मैं क्लिक करता हूँ फाइव एक्स पे, सॉरी टेन एक्स पे, एंड वापस लेके जाऊँगा ट्वेंटी एक्स पे, और वी थर्टी प्रो जो है वो ट्वेंटी एक्स ही जाएगा मैक्सिमम, तो मैक्सिमम ट्वेंटी एक्स, और मोटोरोला जाएगा मैक्सिमम थर्टी एक्स तक।
टेन एक्स पे ना यहाँ पर दोनों ही फ़ोन की पिक्चर ऑलमोस्ट सिमिलर निकल के आई है, दोनों ही फ़ोन में मिलता है आपको टेन एक्स डिजिटल जूम, लेकिन यहाँ पर देखो ऊपर की साइड में यहाँ पर वी थर्टी प्रो ने एक्सपोजर को अच्छे से मेंटेन किया है और कलर एक्यूरेसी दोनों का ऑलमोस्ट सिमिलर है, यहाँ पर कोई भी ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। अब ट्वेंटी एक्स पे अगेन ना यहाँ पर डिटेल्स थोड़ी बेटर कैप्चर कर लेता है वी थर्टी प्रो, लेकिन अगेन जो है यहाँ पर ये वाला पार्ट को वेल एक्सपोज रखा है वी थर्टी प्रो, पिक्चर थोड़ी अंडर एक्सपोज निकल के आई मोटोरोला में, कलर भी थोड़े बेटर कैप्चर कर लेता है वी थर्टी प्रो। मोटोरोला के अंदर आपको मिल जाएगा maximum thirty x zoom, but picture उतना यूजफुल होता नहीं थर्टी एक्स, तो ट्वेंटी एक्स भी उतना यूजफुल नहीं है, टेन एक्स तक जो है दोनों ही फ़ोन की पिक्चर अच्छी निकल के आती है। अब अल्ट्रा वाइड शॉट यहाँ पर ऑलमोस्ट सिमिलर निकल के आई है, थोड़ा सा वार्म टोन पिक्चर क्लिक करता है V thirty pro and cool tone थोड़ा सा मोटोरोला, लेकिन यहाँ पर कलर एक्यूरेसी ये वाला पार्ट थोड़ा सा वी थर्टी प्रो का मुझे बेटर देखने को लगा है, बाकी ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। अगेन यहाँ पे नोटिस करोगे आप वी थर्टी प्रो थोड़ा सा यहाँ पर ओवर एक्सपोज हो रहा है बहुत सारे पार्ट में, लेकिन मोटोरोला थोड़ा सा एक्सपोजर को बेटर कैप्चर कर लेता है। कलर तो ग्रीन वाले टोन दोनों ही फोन ने बूस्ट किया है, अगेन कूल टोन मोटोरोला के अंदर में, वी थर्टी प्रो में थोड़ी वार्म टोन निकल के आती है। जूम करने के बाद देखो स्लाइटली जो डिटेल्स है ना वी थर्टी प्रो में थोड़ा बेटर कैप्चर कर लेता है, एंड ये वाला पार्ट थोड़ा ओवर एक्सपोज भी हो रहा है दोनों ही फोन के अंदर में, लेकिन अल्ट्रा वाइड सैंपल दोनों ही फोन की अच्छी है, मोटोरोला थोड़ा बेटर कैप्चर कर लेता है कलर बैलेंस। अब यहाँ पर देखो अगेन ये वाला पार्ट जो है ना और ये वाला पार्ट जो है मोटोरोला के अंदर में थोड़ा अंडरस्पोज कलर निकल के आए, वी थर्टी प्रो थोड़ा सा ह्यूमन सब्जेक्ट के अच्छे कैप्चर कर लेता है। स्लाइटली जूम करने के बाद देखो अगेन यहाँ पर ये वाला पार्ट एंड ये वाला पार्ट बेटर कैप्चर किया वी थर्टी प्रो, लेकिन जो मेरा शूज़ है ओवर एक्सपोज हो रहा है वी थर्टी प्रो के अंदर में। एक्चुअल जो ट्राउजर कलर है मोटोरोला ने कैप्चर किया है, कलर एक्यूरेसी थोड़ा सा वी थर्टी प्रो का बेटर निकल गया बैकग्राउंड में। डिटेल जो है ऑलमोस्ट दोनों ही फोन में सिमिलर है, टेक्स्ट अच्छे विजुअल हो रहे हैं दोनों ही फोन के अंदर में, बट आपको थर्टीन मेगापिक्सल का मिलता है मोटोरोला में एंड फिफ्टी मेगापिक्सल का मिलता है वी थर्टी प्रो में।
तो ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ दोनों ही फ़ोन के रियर कैमरा से टेन पे सिक्सटी एफ पी एस पे, और साउंड भी इसी फ़ोन के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रही है।
तो वी थर्टी प्रो में थोड़ी थोड़ी मुझे यहाँ पर जिटरिंग फील हो रही है। जिटरिंग तो खैर दोनों ही फ़ोन में भी है, बट देखते हैं ऑप्टिमाइजेशन के बाद कितना स्टेबल हो पाता है वीडियो।
प्रो की वीडियो थोड़ी ओवर एक्सपोज हो रही है, खासकर आप ध्यान दोगे रॉक्स के ऊपर में, एंड कलर भी थोड़े बूस्ट कर रहा है वी थर्टी प्रो। एक्चुअल जो कलर है आपको थोड़ा सा क्लोज टू नेचुरल कैप्चर कर लेता है मोटोरोला।
और एक बार चेक करते हैं ऑटो फोकस।
बैकग्राउंड में जो स्टोन है वो भी ओवर एक्सपोज हो रही है वी थर्टी प्रो के अंदर में।
तो ऑटो फोकस जो है दोनों ही फ़ोन का काफ़ी फास्ट है और दोनों ही फ़ोन के आपको मिलता है रियर साइड में फोर के थर्टी एफ पी एस का ऑप्शन मोटोरोला के अंदर में and four K sixty F P S V thirty pro के अंदर में। कलर का तो आपको आइडिया बिल्कुल यहाँ पर अभी नहीं लग पा रहा है क्योंकि जो डिस्प्ले है वो सेट किया हुआ है विविड मोड पे। और साउंड देखो, और एक बार मैं चेक करता हूँ स्टेबिलाईजेशन दोनों ही फ़ोन का। दोनों ही फ़ोन में आपको मिलता है ओ I S. और स्किन टोन यहाँ से आप देखो बिल्कुल किसकी स्किन टोन थोड़ी बेटर निकल के आ रही है। I think मेरे हिसाब से मुझे थोड़ा सा ना यहाँ पर मोटोरोला थोड़ा नेचुरल लग रहा है और वी थर्टी प्रो थोड़ा सा आई प्रेजेंट कैप्चर कर लेता है।
अब ये स्लो मैंने कैप्चर किया दोनों ही फोन से टेन पी के ऊपर में, लेकिन मोटोरोला में मिल जाएगा आपको ten eighty P one twenty F P S, V thirty pro के अंदर मिल जाएगा आपको ten eighty P two forty F P S. लेकिन वीडियो क्वालिटी मोटोरोला की थोड़ी बेटर निकल के आई स्लोमो के ऊपर में। अब ये पिक्चर मैंने क्लिक किया प्राइमरी कैमरा से, तो यहाँ पर देखो वी थर्टी प्रो में ना थोड़ा सा ओवर कॉन्ट्रास्ट पिक्चर निकल के आया, तो इसकी वजह से जो हैंड हैंड जो फेस है एक्चुअल कैप्चर नहीं किया, तो उन दोनों के थोड़े अलग है। मोटोरोला थोड़ा बेटर कैप्चर कर लेता है, लेकिन पिक्चर इसकी भी थोड़ी अंडरस्पोज निकल के आई है। अगेन यहाँ पे नोटिस करोगे वी थर्टी प्रो में जो मेरा मेन सब्जेक्ट है ना, ह्यूमन सब्जेक्ट, वो थोड़ा ओवर एक्सपोज निकल के आया। मोटोरोला यहाँ पर थोड़ा सा बेटर कैप्चर कर लिया मेन सब्जेक्ट को। बैकग्राउंड में कलर थोड़े से यहाँ पर अच्छे कैप्चर कर लेता है मोटोरोला, थोड़ा सा आई प्रेजेंट कैप्चर कर लेता कलर। जूम करने के बाद देखो स्लाइटली जो मेरा शूज है ओवर एक्सपोज हो रहा है वी थर्टी प्रो के अंदर में, और डिटेल्स भी थोड़ा बेटर कैप्चर कर लेता है मोटोरोला। तो वी थर्टी प्रो के थोड़े से इंप्रूवमेंट की जरूरत है प्राइमरी कैमरा में, खासकर डे लाइट के ऊपर में। एंड यहाँ पर देखो ये वाले पार्ट में ना स्किन टोन थोड़ा बेटर कैप्चर कर लेता है, डिटेल्स थोड़ी बेटर कैप्चर कर लेता है दोनों ही फोन, लेकिन एक्चुअल जो हेयर के कलर है वी थर्टी प्रो ने कैप्चर किया और टोनिंग का थोड़ा सा यहाँ पर फर्क है, या आपका पर्सनल चॉइस कौन सा आपको पसंद आता है। अगेन यहाँ पे देखो मैंने पोर्ट्रेट शॉट क्लिक किया वन एक्स मोड पे दोनों ही फोन से, तो स्लाइटली मोटोरोला का एक्सपोजर हैंडलिंग थोड़ा बेटर है, थोड़ा अच्छे से कंट्रोल करता है एक्सपोजर को। ये मैं यहाँ पर जो है मेरा main subject again over expose हो रहा है वी थर्टी प्रो के अंदर में, चाहे वो रॉक्स हो, शूज हो एंड ट्राउजर के कलर हो। बैकग्राउंड में जो कलर है मोटोरोला थोड़ा बेटर कैप्चर कर लेता है, नेचुरल कलर कैप्चर कर लेता है। यहाँ पर भी देखोगे अगेन वी थर्टी प्रो में थोड़े से मेरा मेन सब्जेक्ट ओवर एक्सपोज निकल के है, स्किन टोन थोड़े से यहाँ पर नेचुरल नहीं रखते, तो वी थर्टी प्रो का वन एक्स वाला प्राइमरी कैमरा पोर्ट्रेट मोड में मुझे उतना यूजफुल लगा नहीं, थोड़े से इंप्रूवमेंट की जरूरत है। हालांकि फोन का प्राइस फोर्टी थाउजेंड है बट स्टिल। अब यहाँ पर देखो टेलीफोटो कैमरा से मैंने क्लिक किया दोनों ही फोन में, मोटोरोला के अंदर में टेलीफोटो को स्विच कर सकते हो like one X, two X, three X के ऊपर में। तो यहाँ पर देखो स्लाइटली दोनों ही फोन की पिक्चर अच्छे निकल के आई। वी थर्टी प्रो थोड़ा बेटर कैप्चर कर लेते हैं एक्सपोजर को। अब टेलीफोटो कैमरा से मैंने क्लिक किया दोनों ही फोन से, अगेन दोनों ही फोन की पिक्चर थोड़ी बेटर निकल के आई, लेकिन स्किन टोन थोड़ा बेटर कैप्चर कर लेता है मोटोरोला, थोड़ा सा नेचुरल कैप्चर कर लेता है। ट्राउजर के एक्सपोजर को थोड़ा बेटर हैंडल किया Motorola edge 50 pro. Zoom करने के बाद देखो डिटेल्स दोनों ही फोन में अच्छी मेंटेन किया है, लेकिन यहाँ पर हेयर के ऊपर में जो है ना अच्छे से काम किया मोटोरोला। अब बैकग्राउंड ब्लर दोनों ही फोन की थोड़ी थोड़ी यहाँ पर बेटर है, लेकिन मोटोरोला के थोड़े से नेचुरल लग रहे हैं। वी थर्टी प्रो यहाँ पर ये वाला पार्ट को थोड़ा सा वेल एक्सपोज रखा है, थोड़ी सी रेड टोन देखने को लगा है। यहाँ पे देखो अगेन मोटोरोला के अंदर मिलता है आपको थ्री एक्स टेलीफोटो कैमरा, जिससे मैंने क्लिक किया दोनों ही picture. Depth of field no doubt guys better निकल के आती है, पिक्चर काफ़ी अच्छे निकल के आती है, स्लाइटली डिटेल्स भी अच्छे कैप्चर कर लेता है डे लाइट के ऊपर में, और एक्सपोजर हैंडलिंग भी काफ़ी अच्छा है, मुझे थोड़ा बेटर लगा है। अब यहाँ पर देखो दोनों फोन का मैंने दिया था चैलेंज, ताकि मुझे मालूम पड़ता है प्रॉपर एज रिडक्शन दोनों फोन का। तो लेट्स सी कि देखते हैं चैलेंजिंग सिचुएशन में दोनों फोन का एज रिडक्शन कितना बेटर काम कर लेता है। जूम करने के बाद देखो स्लाइटली यहाँ पर हेयर के ऊपर में ना अच्छे से कैप्चर किया details, focus Motorola edge 50 pro, skin tone थोड़ा बेटर कैप्चर कर लेता है, एज रिडक्शन भी थोड़ा सा यहाँ पर मुझे बेटर लगा, ये वाला पार्ट के ऊपर नोटिस करोगे आप। डिटेल्स जो है यहाँ पर ये वाले पार्ट में टेक्स्ट को अच्छे से रखा है वी थर्टी प्रो। मोटोरोला में टेक्स्ट थोड़े में ओवर एक्सपोज निकल के हैं, लेकिन डिटेल जो है थोड़ा बेटर कैप्चर कर लिया है टेक्स्ट के ऊपर में वी थर्टी प्रो। एज रिडक्शन यहाँ पर दोनों फोन का अच्छा है, लेकिन यहाँ पर देखो अगेन थोड़े थोड़े यहाँ पर नेल मेरे ओवर एक्सपोज निकल के आए वी थर्टी प्रो के अंदर में। बैकग्राउंड ब्लर दोनों फोन का काफ़ी अच्छा यहाँ पर निकल के आया यहाँ पर, लेकिन डिटेल्स यहाँ पर देखो थोड़ा सा मुझे बेटर लगा है, हालांकि जूम करने के बाद वी थर्टी प्रो के अंदर में। बाकी का ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, ओनली टेन मेगापिक्सल का मिलता है टेलीफोटो कैमरा मोटोरोला में।
गाइस तो ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ दोनों ही फ़ोन के फ्रंट कैमरा से टेन पे सिक्सटी एफ पी एस पे, और साउंड भी इसी फ़ोन के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रही है। और वी थर्टी प्रो में आपको मिल जाएगा zero point eight, zero point nine, one X and two X का भी मोड मिलता है आपको फ्रंट कैमरा में, वेरेज मोटोरोला के अंदर में आपको कोई भी मोड देखने को नहीं मिलता है। और सन जो है बिल्कुल हेड के ऊपर है, तो आप वीडियो क्वालिटी का यहाँ पर आइडिया लगाना एक बार, स्क्रीन टोन को कौन सा अच्छा कैप्चर कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर ना वी थर्टी प्रो जो है थोड़ा ब्राइटनेस यहाँ पर ड्रॉप कर लिया है, इसकी वजह से जो है आपको डिस्प्ले उतनी अच्छी विजिबल नहीं हो रही है, तो आइडिया लगाना यहाँ पर बिल्कुल ही मुश्किल हो रहा है। मोटोरोला की डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा ब्राइट फील हो रही है। और एक बार यहाँ से मैं चेक करता हूँ स्टेबलाइजेशन, क्योंकि वी थर्टी प्रो के फ्रंट कैमरा हमको मिलता है फोर के सिक्सटी एफ पी एस का ऑप्शन, लेकिन वहाँ पर जो है कोई भी स्टेबलाइजेशन वर्क नहीं करती है, ओनली थर्टी एफ पी एस के वर्क करती है। तो यहाँ से एक बार भाग के चेक करते हैं स्टेबलाइजेशन।
अब Daylight में मैंने क्लिक किया दोनों फोन की सेल्फी, तो स्लाइटली यहाँ पर स्किन टोन का थोड़ा फर्क है, स्किन टोन थोड़े से नेचुरल कैप्चर कर लेता है Motorola edge 50 pro. V thirty pro skin tone को थोड़ा सा बूस्ट करता है, थोड़ा सा आई प्लीजेंट कैप्चर कर लेता है। आपका पर्सनल चॉइस कौन सा आपको पसंद आता है। अगेन यहाँ पर देखो ये दोनों फोन की पिक्चर थोड़ी बेटर निकल के आई है। वी थर्टी प्रो थोड़ा सा यहाँ पर स्किन टोन को बूस्ट करता है, मोटोरोला थोड़े से नेचुरल साइड में रखता है स्किन टोन को। लेकिन डिफरेंस देखिएगा आपको जूम करने के बाद यहाँ पर देखो डिटेल्स दोनों फोन की अच्छी निकल के आई है, लेकिन एक्चुअल जो लिप्स के कलर है आपको मोटोरोला ने कैप्चर किया और वी थर्टी प्रो में यहाँ पर जो है मेरा स्किन टोन थोड़ा सा यहाँ पर रेड निकल के आया, लेकिन हेयर्स की actual black colour V thirty pro ने कैप्चर किया। अब यहाँ पर देखो पोर्ट्रेट शॉट में अगेन यहाँ पर जो मेरा शर्ट है थोड़ा थोड़ा यहाँ पर ओवर एक्सपोज निकल के आया वी थर्टी प्रो के अंदर में, स्लाइटली स्किन टोन का थोड़ा फर्क है। मोटोरोला में बैकग्राउंड थोड़ा सा बेटर कैप्चर कर लेते, थोड़ा सा नेचुरल रखा है। यहाँ पर देखो अगेन ये वाले सैंपल शॉट में मेरा फोरहेड जो है दोनों ही फोन में थोड़ा थोड़ा ओवर एक्सपोज निकल के है, बैकग्राउंड में डेप्थ ऑफ फील्ड मोटोरोला थोड़ा बेटर कैप्चर कर लेता है, लेकिन जो एक्चुअल हेयर के ब्लैक कलर है आपको दोनों ही फोन ने तो मेंटेन नहीं किया, लेकिन जूम करने के बाद देखो स्लाइटली वी थर्टी प्रो थोड़ा सा क्लोज टू नेचुरल है।
अगेन डिटेल जो है दोनों फोन में बेटर मेंटेन्ड है, क्योंकि दोनों ही फोन के Front Camera के अंदर मिलता है आपको 50 मेगापिक्सल का सेंसर, और यहाँ पर जो एक्चुअल डेप्थ ऑफ फील्ड है थोड़ा सा मुझे बेटर लगा मोटोरोला का।
तो ओवरऑल सेल्फी की बात करेंगे यहाँ पर तो मोटोरोला थोड़ा मुझे बेटर लगा है, लेकिन चॉइस दोनों में से कौन सा आपका दोनों ही अच्छे निकल के आते हैं, लेकिन एक नेचुरल है, एक थोड़ा सा आई प्लीजेंट कैप्चर कर लेता है। अब गाइज लो लाइट में नाइट मोड अनेबल करने के बाद दोनों ही फ़ोन में मोटोरोला में एक्चुअल टी शर्ट कैप्चर किया, लेकिन ट्राउजर ओवर एक्सपोज हो रहा है। वी थर्टी प्रो में स्किन टोन थोड़ा सा ब्यूटीफाइड आया, लेकिन ट्राउजर के एक्चुअल जो एक्सपोजर उसको मेंटेन किया है। दोनों ही फ़ोन थोड़ी सी यहाँ पर अनस्टेबल पिक्चर क्लिक करती है, बैकग्राउंड में जो ग्रीन टोन है एक्चुअल मोटोरोला ने कैप्चर किया। अब यहाँ पर देखो स्लाइटली जो फ्लोर के एक्चुअल कलर है ये वाले मोटोरोला ने कैप्चर किया। वी थर्टी प्रो में कलर थोड़े से यहाँ पर वार्म निकल के हैं, लेकिन ये वाला जो ग्रीन टोन है एक्चुअल वी थर्टी प्रो ने कैप्चर किया, लेकिन पिक्चर दोनों ही अच्छी निकल के आई, ज़्यादा कुछ यहाँ पर डिफरेंस देखने को लगता नहीं अकॉर्डिंग टू प्राइस कंडीशन। अब यहाँ पर देखो नाइट मोड दोनों फ़ोन में अनेबल करने के बाद स्लाइटली जो ये वाला एरिया है ना मोटोरोला में थोड़ा बेटर एक्सपोज निकल के आया, बाकी का स्काई भी नेचुरल देखने को लग रहा है मोटोरोला के अंदर में। जूम करने के बाद मोटोरोला के अंदर में बिल्डिंग पे ये वाला पार्ट थोड़ा सा नॉइज कैप्चर कर लेता है, नॉइज रिडक्शन जो है वी थर्टी प्रो का थोड़ा बेटर देखने को लगा है, लाइट कंट्रोल नॉइज कंट्रोल थोड़ा अच्छे से कैप्चर कर लेता है यहाँ पर। अब यहाँ पर देखो दोनों फ़ोन में नाइट मोड मैंने अनेबल कर दिया, एक्चुअल जो फ्लोर की कलर है मोटोरोला ने कैप्चर किया, लेकिन यहाँ पर देखो जूम करने के बाद टेक्स्ट का जो एक्चुअल कलर आपको वी थर्टी प्रो ने कैप्चर किया, एक्सपोजर को अच्छे से मेंटेन किया वी थर्टी प्रो। अब एज पर लाइटिंग कंडीशन यहाँ पर जो विंग्स है ना वी थर्टी प्रो में थोड़े से यहाँ पर अंडरएक्सपोज निकल के अच्छे से आपको जो विंग्स का एक्चुअल कलर कैप्चर नहीं किया, मोटोरोला थोड़ा सा वेल एक्सपोज रखा है पिक्चर को, तो यहाँ पर थोड़ा बेटर कैप्चर किया मोटोरोला। अब वी थर्टी प्रो में नाइट मोड ऑन है, बट मोटोरोला में नाइट मोड का ऑप्शन नहीं है Front Camera में, लेकिन बैकग्राउंड में देखो यहाँ पर जो लाइट है जो टेक्स्ट है ना उसको अच्छे से मैनेज किया मोटोरोला। वी थर्टी प्रो थोड़ा टेक्स्ट को ओवर एक्सपोज कर दिया है। टी शर्ट का जो एक्चुअल कलर है आपको वी थर्टी प्रो ने कैप्चर किया यहाँ पर।
अब स्टीम लो लाइट में दोनों ही फोन से मैंने क्लिक किया फ्रंट कैमरा से, देखो यहाँ पर एक्चुअल टी शर्ट के कलर जो कैप्चर किया मोटोरोला ने और हेयर के जो एक्चुअल कलर आपको मोटोरोला ने कैप्चर किया, लेकिन दोनों ही फोन में मेरा जो नोज है थोड़ा ओवर एक्सपोज हो रहा है, लेकिन वी थर्टी प्रो में ज़्यादा ही ओवर एक्सपोज हो रहा है। अब यहाँ पर देखो फ्रंट कैमरा से मैंने क्लिक किया तो दोनों ही फ़ोन की पिक्चर अच्छी निकल के आई, स्किन टोन थोड़ा सा नेचुरल कैप्चर कर लेता है मोटोरोला, टी शर्ट के भी एक्चुअल कलर कैप्चर किया मोटोरोला ने, लेकिन यहाँ पर देखो स्लाइटली जूम करने के बाद डिटेल्स दोनों ही फ़ोन में इनफ है, दोनों ही फ़ोन अच्छी डिटेल कैप्चर कर लेता है। स्किन टोन का थोड़ा फर्क है, लेकिन I P skin tone capture कर लेता है वी थर्टी प्रो। ये आपका पर्सनल चॉइस है, कौन सा स्किन टोन पसंद आता है। लेकिन यहाँ पर देखो एयर रिडक्शन दोनों ही फ़ोन का अच्छी निकल के आई है, एक्चुअल जो हेयर के कलर है लेकिन यहाँ पर दोनों ही फ़ोन ने मेंटेन किया। बैकग्राउंड थोड़ा ओवर एक्सपोज हो रहा है वी थर्टी प्रो के अंदर में। डेप्थ ऑफ फील्ड यहाँ पर देखो ये वाले पार्ट में बैकग्राउंड ब्लर अच्छे से कैप्चर किया मोटोरोला ने, तो डेप्थ ऑफ फील्ड थोड़ा बेटर कैप्चर कर लेता है Motorola Edge 50 pro. तो यहाँ पर सेल्फी मुझे थोड़ी बेटर लगी है लो लाइट में। अब guys according to price condition Motorola Edge 50 pro मुझे थोड़ा बेटर लगा थर्टी के अंदर में, क्योंकि बहुत सारे आपको अच्छे से यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, खासकर टेलीफोटो कैमरा हो एंड फ्रंट कैमरा तो गाइस नो डाउट बहुत ही खतरनाक इसका फोटोज एंड वीडियोस के अंदर में। बाकी का इस फोन को मैं अभी यूज़ करता हूँ छः सात दिन और अच्छे से, फिर लेके आऊँगा इस फोन का complete review, battery review, heating issues, outdoor test वगैरह। मैंने फुल डे यहाँ पर टेस्ट किया है इसको, मैं अपना शेयर करूँगा पूरा का पूरा एक रिव्यू। तो भाई एक ऑनेस्ट रिव्यू के लिए यानी एक हार्डवर्क के लिए एक लाइक तो बनता है, सब्सक्राइब फटाफट से कर देना। बाय द वे मैंने इसका पूरा कंप्लीट कैमरा टेस्ट किया था रियलमी ट्वेल्व प्रो प्लस के साथ में, जाके वो वाला भी देख लो, क्योंकि प्राइस यहाँ पर दोनों ही फोन को ऑलमोस्ट सिमिलर है। ओके, तो thank you so much guys, take care.